हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? It's mojo here और आज हमारी न्यू एसएमसी की क्लास है जिसका टॉपिक है how to identify valid pullback. काफ़ी सारे लोगों को इश्यूज ये आ रहे हैं कि उनको पता नहीं लगता कि वैलिड रिट्रेसमेंट कब हुई है, Valid Pullback कौन सा है, कैंडल की क्लोजिंग या कैंडल की बॉडी और विक किसको कंसीडर किया जाए। तो ये सारी चीज़ें हम आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मेरे सामने पांच मैंने किस्म की जो कैंडल्स के जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो ड्रॉ करे हैं। तो वन बाय वन हम सबको देख लेते हैं और फिर उसके बाद हम इसका लाइव एग्जांपल्स में भी देखेंगे कि Valid Pullback होता क्या है और उसको हम किस तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं। क्योंकि इंड्यूसमेंट का जैसे मैंने आप लोग को बताया है, क्योंकि हमारा जो पुल बैक का मकसद ही होता है कि हमें इंड्यूसमेंट फाइंड करना, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर फाइंड करना। तो हमें कैसे पता चलेगा कि मार्केट इस तरीके से आ रही है तो वाकई में ये वाला जो पुल बैक है कंसिडर किया जाएगा या ये एक सिंगल लेग ही है। ठीक है, तो ये चीज़ हम इसमें सीखने वाले हैं। ओके जी, सबसे पहले मैं ये वाले फर्स्ट वाले उसके ऊपर आ जाता हूँ। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने ड्रॉ करा हुआ है, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी क्रॉस लगा हुआ है, यहाँ पर चेक मार्क है, क्रॉस और इसी तरीके से सो ऑन ये चल रहा है। तो अब यहाँ पर जो मैंने क्रॉस लगाया है it means कि ये वाला जो स्ट्रक्चर है मेरा इनवैलिड है। अब वो इनवैलिड कैसे है पहले हम उसको समझ लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा ये कैंडल नंबर वन है, candle number two, candle number three and candle number four. यहाँ पर मैंने इसको ऑलरेडी मार्क करा हुआ है। अच्छा, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ये मेरी जो फर्स्ट कैंडल है इसका हाई मेरा यहाँ पर है और इसका जो मेरा लो है वो इस जगह के ऊपर है। इसके अंदर जो मेरी कैंडल नंबर टू और कैंडल नंबर थ्री यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ना ही इस कैंडल नंबर टू ने इस वाली कैंडल का हाई लिया, ना ही इस वाली कैंडल का लो लिया। तो मैं इसको Valid Pullback कंसीडर नहीं करूँगा। ये एक इनसाइड बार है, छोटे टाइम फ्रेम के अंदर आपको उसका पूरा एक स्ट्रक्चर दिखेगा कि मार्केट बुलिश में है तो इस तरह मूव कर रही है, बेयरिश में है तो इस तरीके से मूव कर रही है। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पर मार्केट में अगर मैं देख रहा हूँ, चाहे वो आपका लोअर टाइम फ्रेम हो, हायर टाइम फ्रेम हो, सबके अंदर कैंडल का काम इसी तरीके से होता है। आप भले से बैक टेस्ट भी कर सकते हैं। तो मेरी जो फर्स्ट कैंडल आप लोग को दिख रही है, ना ही उसने फर्स्ट कैंडल जो आपको दिख रही है, ना सेकंड कैंडल ने उसका हाई और लो लिया, ना ही थर्ड कैंडल ने उसका हाई और लो लिया। तो मैं इसको एक Valid Pullback कंसिडर नहीं करूंगा। मेरे नज़दीक ये एक सिंगल लेग है, मार्केट यूं मूव कर रही है। ठीक है, अभी तक इसमें रिट्रेसमेंट नहीं आया। यहाँ पर आप लोग फोर्थ कैंडल देख सकते हैं। फोर्थ कैंडल ने यहाँ पर इसको आके जो मेरी फर्स्ट कैंडल है उसको ब्रेक करा है और उसके ऊपर क्लोजिंग दी है। तो ये मेरी स्टिल सिंगल लेग है। हाँ, अगर जो मेरी फोर्थ कैंडल के नीचे यहाँ पर एक कैंडल यहाँ पर ऐसे आ जाती तो ये मेरा फिर एक Valid Pullback होता और फिर उसके बाद मार्केट इस तरीके से ऊपर मूव करती। बट यहाँ पर मार्केट ने अभी तक कुछ भी पुल बैक नहीं लिया, ये एक सिंगल लेग है, तो ये मेरा Valid Pullback नहीं है। हाँ, अगर यहाँ पर मेरी जो सेकंड कैंडल है वो इस तरीके से ऊपर चली जाती है उसकी विक, और यहाँ से इसका जो हाई था वो स्वीप कर देती तो तब मैं इसको कंसीडर कर सकता था कि ये मेरा पुल बैक है और मार्केट ने इस तरीके से मूव करा, बट यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, तो ये वाला जो मेरा स्ट्रक्चर है वो इनवैलिड हो गया है। इसी तरीके से हमारी जो सेकंड डायग्राम है उसको हम समझ लेते हैं। सेकंड हमारा स्ट्रक्चर जो मैंने मार्क करा है करेक्ट है, वो करेक्ट किस तरीके से है। यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा जो मेरी फर्स्ट कैंडल है उसका जो हाई है वो यहाँ पर है, सॉरी मैं डायग्राम ले लूँ। जो मेरी फर्स्ट कैंडल है उसका हाई यहाँ पर है और जो मेरी आ, इसका हाई यहाँ पर है और इसका जो लो है वो यहाँ पर है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेरी कैंडल नंबर टू है उसने इसका जो बुलिश ट्रेंड में हम देख रहे हैं इसका जो हाई था फर्स्ट कैंडल का वो यहाँ पर आके इसको स्वीप कर दिया और ऊपर की तरफ मार्केट ने मूवमेंट दे दी। ये चीज़ मैं इसको वैलिड कंसीडर करूँगा कि मेरा बिल्कुल ये वैलिड एक पुल बैक कंसीडर हुआ है। तो मार्केट ने यहाँ पर ऐसे ऊपर गई, नीचे आई एंड then again market यहाँ पर ऊपर गई है। अब इसकी जो थर्ड बॉडी थर्ड कैंडल जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका हाई यहाँ पर था और इसका लो यहाँ पर था। ये अगेन हमारे पास एक इनसाइड बार की कंडीशन आ गई है, ठीक है। तो ये वाला जो कैंडल नंबर टू है ये उस वक्त तक वैलिड है जब तक ये इसके अंदर है। जब इसको ब्रेक कर दिया जाएगा फिर इसकी वैलिडिटी ख़त्म, मार्केट ने यहाँ पर रिट्रेस करा एंड then market upside की तरफ मूव कर गई है। इस तरीके से हमारे जो है स्ट्रक्चर और Valid Pullback को हम आइडेंटिफाई करते हैं। इसी तरीके से हमारे पास थर्ड एग्जाम्पल है उसको हम देख लेते हैं। यहाँ पर थर्ड एग्जाम्पल में आप देखें हमारे पास एक सिंगल कैंडल है और ये सारी रियल कैंडल्स की एग्जाम्पल्स हैं। हमारे पास मार्केट में हर किस्म की कैंडल्स बनती हैं, तो मैंने इसी तरीके से उसी तरह ड्रॉ करी है जो लाइव मार्केट में बनती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मेरे थर्ड कैंडल है वो यहाँ पर हाई इसका यहाँ पर है, उसका लो यहाँ पर है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मेरी सेकंड कैंडल है ना ही उसने ये रिजेंबल करती है फर्स्ट एग्जाम्पल से, जो हमने फर्स्ट एग्जाम्पल सीखी थी ना उसका हाई और लो ब्रेक करा था। बट यहाँ पर एक चीज़ समझने की और बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मेरी सेकंड कैंडल है उसने जो फर्स्ट कैंडल का ना हाई लिया ना ही लो लिया, बट यहाँ पर जो मेरी थर्ड कैंडल है उसने सेकंड कैंडल का यहाँ पर आप देख सकते हैं लो ब्रेक कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग बोलेंगे कि यार ये तो Valid Pullback हो गया है। नहीं, ये Valid Pullback नहीं है। क्यों? क्योंकि जो हमारी फर्स्ट कैंडल का हाई है और जो फर्स्ट कैंडल का लो है वो अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है और इसके अंदर जो भी चीज़ हो रही है वो सब एक इनसाइड है, एक इंटरनल लिक्विडिटी है, ठीक है। छोटे टाइम फ्रेम में भले से आपको इसका जो मैंने आपको बताया है बुलिश और बेरिश ट्रेंड में मार्केट बिल्कुल मूव कर सकती है, बट यहाँ पर ये चीज़ वैलिड नहीं है क्योंकि मेरे जो फर्स्ट कैंडल है उसका हाई और लो ब्रेक नहीं हुआ है। फोर्थ कैंडल ने मेरा हाई ब्रेक करा है तो मैं इसको सिंगल लेग ही कंसीडर करूंगा, अभी तक इसमें पुल बैक नहीं आया। तो ये इस तरीके से मेरी मूवमेंट है, ये इस तरीके से नहीं है। क्यों? क्योंकि जो थर्ड कैंडल ने भले से सेकंड को ब्रेक कर दिया है but they are both inside the first candle, ठीक है। ये हमारा भी स्ट्रक्चर इनवैलिड हो गया है। इसी तरीके से हमारे पास जो फोर्थ एग्जाम्पल है उसको हम देख लेते हैं।
फोर्थ एग्जांपल में आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास मार्केट ने एक बुलिश है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको बता दूँ, कैंडल का कलर मैटर नहीं करता। यहाँ पर आपको इस वाली एग्जाम्पल में आप वही चीज़ समझेंगे कि कैंडल का कलर मैटर नहीं करता। मेरे चार्ट में जो येलो कैंडल है वो बुलिश है और जो रेड है वो बेयरिश है, ठीक है। यहाँ पर चाहे येलो कैंडल होता चाहे रेड कैंडल होता, कैंडल का कलर मैटर नहीं करता पुल बैक को आइडेंटिफाई करने के लिए। मैं अगेन रिपीट करता हूँ, कैंडल का कलर मैटर नहीं करता आइडेंटिफाई करने के लिए पुल बैक को। ये चीज़ आपने जहन में रखनी है। अच्छा, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी जो फर्स्ट कैंडल है यहाँ पर इसका ब्रेक कर दिया मार्केट ने, यहाँ पर आके यहाँ पर जो ये वाली जो कैंडल थी मेरी इसका हाई यहाँ पर ब्रेक कर दिया, ठीक है। ये मैं कंसीडर करूँगा कि मेरा मार्केट एक बुलिश ट्रेंड में सही जा रही है। उसके बाद आप देख सकते हैं जो मेरी सेकंड कैंडल है उसने जो फर्स्ट कैंडल का यहाँ पर लो ले लिया, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कंसीडर करूँगा बिल्कुल यहाँ मार्केट ऊपर गई, नीचे आई एंड then market again ऊपर चली गई। ये एक Valid Pullback है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कैंडल का कलर रेड नहीं है, वही जो मैंने आपको बताया ज़रूरी नहीं है कि मार्केट जो है आ, अपना जो कलर है उसका बेयरिश और बुलिश के हिसाब से हो, कैंडल का कलर कुछ भी हो सकता है, it does not matter, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट ने फर्स्ट कैंडल ने सेकंड कैंडल ने फर्स्ट कैंडल का यहाँ पर लो ब्रेक करा, मार्केट ने पुल बैक करा और देन मार्केट अगेन मूव करा अपसाइड के ऊपर। इसी तरीके से जो मेरी fourth fifth and last example है, उसके बाद हम लाइव चार्ट पे जाने वाले हैं। यहाँ पर मार्केट ने एक जो मेरी फर्स्ट कैंडल है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका हाई यहाँ पर है, सॉरी इसका लो यहाँ पर है और इसका जो हाई है वो यहाँ पर है। अब आप देख सकते हैं कि इसका जो हाई है, जो फर्स्ट और थर्ड एग्जाम्पल की तरह ये रिजेंबल करती है, इसका जो हाई है वो इक्वल हाई बना हुआ है। हमने फर्स्ट एग्जाम्पल में क्या देखा था कि वो इनसाइड बार था क्योंकि जो उसकी विक थी वो दूसरी और तीसरी कैंडल की फर्स्ट वाली से छोटी थी, बट यहाँ पर जो सेकंड कैंडल है वो इसके बराबर है। तो ये हमारे पास लिक्विडिटी का काम करती है। हमें वेट करना है कि जो हमारी जो थर्ड कैंडल है वो या तो बुलिश कंडीशन में हमारा हाई ले ले, सेकंड का लो ले ले, सॉरी बेयरिश में हाई ले ले। इसके लिए हम वेट नहीं करेंगे जो मेरी फर्स्ट कैंडल है थर्ड वाली उसको आके ब्रेक करे, नहीं। सेकंड कैंडल ने इसका इक्वल हाई बनाया है तो सेकंड कैंडल का ही थर्ड कैंडल जब यहाँ पर लो ब्रेक कर देगी तो मैं इसको एक Valid Pullback कंसीडर करूँगा इस तरीके से। ये हमारी सिंगल लेग नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसने यहाँ पर सेकंड कैंडल ने इक्वल हाई बनाया था और थर्ड कैंडल ने इसका यहाँ पे लो ले लिया, तो ये हमारा एक Valid Pullback है। तो इस तरीके से हमारे जो आइडेंटिफाई हम करते हैं कि पुल बैक क्या होता है, इसी तरीके से आपको हेल्प आउट करती है ये चीज़ कि इंड्यूसमेंट को आइडेंटिफाई करना, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करना, वैलिड रिट्रेसमेंट को आइडेंटिफाई करना कि higher high, higher low, lower high, lower low कैसे वैलिड होते हैं।
ये बहुत ज़रूरी है चीज़ समझना, क्योंकि ये चीज़ आप नहीं समझेंगे सारी एसएमसी की चीज़ें बेकार हैं, क्योंकि आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकेंगे कि Valid Pullback कब हो रहा है मार्केट में। ये मेरी एक सिंगल लेग है, बहुत सौ को मुझे पता है यहाँ पे लगा होगा यार ये तो पुल बैक नहीं है, जो कि मैंने समझाया है, ये एक सिंगल लेग है, ये मेरा बिल्कुल एक Valid Pullback है, ये मेरा एक Valid Pullback है। तो ये चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है। ये मेरे पास एक इथीरियम का चार्ट है और इसको मैं यहाँ पर एक लाइव एग्जाम्पल में भी हम समझ लेते हैं। यहाँ से अगर हम इसकी शुरू करते हैं समझना, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मेरी फर्स्ट कैंडल है, ये मेरी फर्स्ट कैंडल का हाई है, ये मेरी फर्स्ट कैंडल का लो था, ये इसके अंदर इनसाइड बार था। थर्ड कैंडल ने इसका लो लिया, यहाँ पे मार्केट एक बुलिश अपसाइड की तरफ मूव कर गई। इसके बाद मार्केट ने इसको ब्रेक करा, ये आप देख सकते हैं ये मेरी जो लास्ट वाली कैंडल थी इसका मार्केट ने यहाँ पे लो लिया, market again move up side. उसके बाद अब आप देखें ये मेरा हाई है इस कैंडल का, ये मेरा लो है। इसके दरमियान एक दो तीन चार, चार कैंडल जितनी भी बनी है ये मेरी वैलिड नहीं है, ये एक इनसाइड बार कैंडल्स हैं सारी। क्यों? क्योंकि इस वाली कैंडल का ना तो हाई ब्रेक हुआ ना ही लो ब्रेक हुआ। इस वाली कैंडल ने इसका जो है हाई ब्रेक कर दिया, मार्केट अपसाइड की तरफ मूव कर रही है कंटिन्यूसली, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर हुआ क्या, मार्केट अगेन एक मोमेंटम है, बुलिश मोमेंटम में ऊपर गई। अब मैं किससे कंसीडर करूँगा कि ये मेरा बुलिश यहाँ पर जो है मार्केट ने रिट्रेस करा and then move up side की तरफ करा। कैसे? यहाँ पर जो कैंडल का हाई था, तो यहाँ पर जो कैंडल का लो था, सेकंड कैंडल थर्ड कैंडल ने इनसाइड बार प्ले करा, जो मेरी थर्ड कैंडल थी उसने यहाँ पर फर्स्ट वाली का लो ब्रेक कर दिया। मैं बिल्कुल इसको वैलिड एक रिट्रेसमेंट कंसीडर करूँगा, मार्केट अपसाइड मूव करी और इस तरीके से मार्केट ने अपने स्ट्रक्चर को प्ले करा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक आप ये आइडेंटिफाई नहीं करेंगे आप लोग को चीज़ें समझ नहीं आएंगी। यहाँ पर एक छोटी सी एग्जांपल और देख लें कि मार्केट का हाई ये था, मार्केट का लो ये था। हम एक बेयरिश में एग्जांपल ये देख रहे हैं तो मार्केट ने जैसे ही प्रीवियस कैंडल का हाई लिया, मार्केट एक डाउन ट्रेंड में आई, फिर उसके बाद ये एक इनसाइड बार में चली गई सारी। ये बेरिश कैंडल का हाई और ये बेरिश कैंडल का लो, इसके अंदर जो कुछ हो रहा है ये सब हमारा इनसाइड बार्स हैं, इसमें हम कुछ भी नहीं करेंगे जब तक मार्केट ये वाली कैंडल का हाई ना ब्रेक कर ले। यहाँ पर इस मार्केट ने इस वाली कैंडल का हाई ब्रेक करा और फिर उसके बाद हमने एक डाउन साइड की तरफ मूव देखा जो कि एक वैलिड रिट्रेसमेंट है। तो ये हमारी आज की वीडियो थी, इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। I must say कि अगर ये नहीं सीखेंगे एसएमसी का कुछ भी समझ नहीं आना। तो इसका मैं आप लोग के साथ क्विज़ भी करूँगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, इसकी प्रैक्टिस करें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।